सो Hay guys, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आप HDFC bank के क्रेडिट कार्ड रिवॉर्ड पॉइंट को कैसे घर बैठे रिडीम कर सकते हो। इस वीडियो में लाइव प्रोसेस के साथ बात करेंगे। सो प्लीज इस वीडियो को जो जरा एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video.
So so, इसके लिए आप नेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे। नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के बाद यहाँ पे ऊपर में कार्ड्स का सेक्शन होता है, इसमें क्लिक करेंगे। कॉर्नर साइड में आपको इंक्वायरी का एक ऑप्शन मिलता है। इस इंक्वायरी वाले सेक्शन में फोर्थ नंबर में आपको रिडीम रिवॉर्ड्स पॉइंट का ऑप्शन मिलेगा। जस्ट आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। जैसा आप क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको अपने क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करना है और फिर कंटिन्यू में क्लिक करना है। जैसा आप कंटिन्यू में क्लिक करते हैं एक बार फिर से आपको कंटिन्यू करना होगा, तो एक नया विंडो यहाँ पे खुलकर आता है। ये है HDFC माई रिवॉर्ड्स का पोर्टल, जहाँ पे आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे रिवॉर्ड पॉइंट रिडीम करने का। सबसे पहले आपको मिलता है प्रोडक्ट कैटलॉग, मतलब कि HDFC bank ने बहुत सारे ब्रांड्स के साथ टाई अप किया हुआ है, तो उन ब्रांड्स के प्रोडक्ट को आप रिवॉर्ड पॉइंट से परचेस कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं जस्ट प्रोडक्ट कैटलॉग में क्लिक करता हूं तो due to I think so Covid यहाँ पे सारा कुछ हटा दिया गया है, मतलब अभी प्रोडक्ट में आप रिवॉर्ड रिडीम नहीं कर पाएंगे, कुछ दिन के बाद यहाँ पे स्टार्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद इंस्टा वाउचर का ऑप्शन मिलेगा, मतलब आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट से वाउचर्स परचेस कर सकते हैं, जैसे कि मिंत्रा का वाउचर है, डोमिनोज है, केएफसी है, फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजोन मिल गया, सब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। तो रिवॉर्ड पॉइंट से आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट का भी गिफ्ट वाउचर परचेस कर सकते हैं। उसके बाद कैश रिडम्पशन का भी ऑप्शन मिलेगा, जो कि I think so सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। इसमें क्या है कि आपके एक रिवॉर्ड पॉइंट का वैल्यू यहाँ पे एक रुपया काउंट किया जाता है। तो आप जब भी रिवॉर्ड रिडीम करेंगे तो जो भी आपका रिडम्पशन अमाउंट होगा वो डायरेक्ट आपके क्रेडिट कार्ड में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग इसी मेथड को आज यूज करेंगे क्योंकि सबसे वैल्यूबल यही होता है। उसके बाद ऑप्शन मिलेगा एयर माइल्स का, आप चाहो तो एयर माइल्स में भी यहाँ पे रिडीम लगा सकते हो। Then आपको माई ऑर्डर्स का सेक्शन मिलेगा, यानी कि आप ऑर्डर करेंगे तो वहाँ पे स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं। तो अभी आप मेरे अकाउंट पे देख सकते हैं समथिंग 2500 रिवॉर्ड पॉइंट यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे कैश में रिडीम लगाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपको कैश में रिडीम लगाना है तो मिनिमम रिवॉर्ड पॉइंट आपके पास 2500 होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देखो, मैं अगर यहाँ पे 2300 समथिंग करके प्रोसीड में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे डायरेक्टली बोल दिया जाएगा कि आप मिनिमम 2500 रिवॉर्ड पॉइंट होने के बाद ही यहाँ पे रिडीम लगा सकते हैं। तो अभी टोटल हमारे पास समथिंग यहाँ पे 2595 रिवॉर्ड पॉइंट पड़ा हुआ है। तो जस्ट मैं यहाँ पे ये वैल्यू लिख के प्रोसीड में क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि आपका कार्ड नंबर क्या है, आप कंफर्म कर सकते हैं। करंट अवेलेबल पॉइंट्स क्या है वो यहाँ पे दिख रहा है, पॉइंट्स आप जो रिडीम कर रहे हैं वो यहाँ पे बताया जा रहा है। यहाँ पे आप जो है टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे।
लेकिन उससे पहले बता दूं, अगर आप कैश में रिडीम करवाना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पे रिडीमशन चार्ज भी देना पड़ता है, जो कि समथिंग निन्यानवे रुपया प्लस जीएसटी होगा। तो ये आपके क्रेडिट कार्ड में ऐड कर दिया जाएगा, तो समथिंग यहाँ पे चार्ज भी लगता है। तो जस्ट मैं यहाँ पे कंफर्म करके रिडीम नाउ में क्लिक करूंगा। जैसा आप रिडीम नाउ में क्लिक करते हैं, फिर से एक बार आपको कंफर्म करना है। जैसा आप कंफर्म करेंगे आपका यहाँ पे ऑर्डर प्रोसेसिंग में चला जाता है। विद इन सेवन वर्किंग डे आपके क्रेडिट कार्ड में ये रिवॉर्ड पॉइंट ऐड हो जाएंगे, यानी कि एज अ कैश ऐड हो जाएंगे। लेकिन ज़्यादा करके देखा गया है कि 24 घंटे के अंदर में ही आपके क्रेडिट कार्ड में कैश क्रेडिट हो जाता है। वैसा आप चाहें तो अपने my order section में क्लिक करके आप यहाँ पे ट्रैक भी कर सकते हैं कि अभी क्या इसका स्टेटस चल रहा है। जैसे कि आप अभी देख पाएंगे यहाँ पे ऑर्डर नंबर बताया जा रहा है, कब हमने रिडीम किया वो बताया जा रहा है, और डिलीवरी डेट में अभी कुछ भी नहीं है। सो जब भी आपके क्रेडिट कार्ड में कैश क्रेडिट हो जाएगा तो यहाँ पे डिलीवरी डेट भी शो हो जाएगा। और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल रिवॉर्ड जीरो बताया जा रहा है, यानी कि मैंने अपने सारे रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर दिया है।
सो I think आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को जो जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट बचता तो कमेंट करना ना भूलें। पर्सनल कोई सेशन चाहिए तो डायरेक्टली हमें इंस्टा मैसेज कर सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। सो मिलते हैं वीडियो साथ, तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.